EWS आरक्षण में OBC को क्या दिखा? नरेंद्र नाथ, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग को 10 फीसदी आरक्षण देने के केंद्र सरकार के फैसले को सुप्रीम सहमति मिल चुकी है। इसके बाद अब देश में मंडल 3.0 का दौर शुरू होने की आहट सुनाई देने लगी है। भले यह फैसला केंद्र सरकार के लिए राहत की बात हो, लेकिन अब इस पर जो राजनीति शुरू हुई है, सरकार और बीजेपी के लिए उसका मुकाबला करना आने वाले दिनों में आसान नहीं होगा। कई क्षेत्रीय दल इस फैसले में अपने लिए मौका देख रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले ने आरक्षण की सीमा को 50 फीसदी से अधिक करने का विकल्प दे दिया है। पिछले कई सालों से आरक्षण बढ़ाने की मांग इसी सीमा को लेकर स्लीपिंग मोड में थी, लेकिन जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का निर्णय आया, मौका देखकर पूरे देश में इससे जुड़ी मांगें उठने लगीं। समय के साथ इसमें तेजी आने की ही उम्मीद दिख रही है। आरक्षण का कोटा पिछले दो दशक से संशोधित नहीं हुआ है। जैसे ही सुप्रीम कोर्ट का आदेश आया, बिहार से लेकर तमिलनाडु तक विपक्षी दलों ने अपना नया मांग पत्र केंद्र सरकार के सामने रख दिया है। हालांकि अधिकतर राजनीतिक दलों ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर कोई टिप्पणी नहीं की, लेकिन सभी ने केंद्र सरकार को यह कहने में भी देर नहीं होगा। तमाम OBC संगठनों ने अपने लिए आरक्षण की सीमा को तुरंत बढ़ाने की मांग कर दी। वहीं तमिलनाडु की सत्तारूढ़ पार्टी ने इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दोबारा जाने के संकेत दे। देश में सबसे अधिक तादाद OBC की ही है। स्वर्ण आरक्षण के बाद इनके कोटे को 27 फीसदी से बढ़ाकर विशुद्ध चौवन फीसदी करने की मांग उठने लगी है। अगड़े आरक्षण के बहाने OBC के पैरोकार हर तरह से दबाव बनाने में जुट गए हैं। इसके लिए लगाई कि अब उनके सामने कोई बहाना नहीं, राजनीति नए सिरे से कोटा तय हो। दरअसल जब से अगड़े गरीबों को आरक्षण दिया, तभी से OBC के अंदर इस मसले पर अलग से तरीके से विरोध का मौका भी दिख रहा है। तब से वे आबादी के प्रतिनिधित्व के हिसाब से आरक्षण को नए सिरे से तय करने की मांग कर रहे हैं। उनकी ओर से यह तर्क आया है कि जिस तरीके से अगड़ों के लिए उनका कोई दस फीसदी तय किया गया, उसी हिसाब से अब उनके कोटे को भी बढ़ाया जाए। जातिगत जनगणना को सार्वजनिक कर उसी दिए से अधिक आरक्षण देने का रास्ता साफ हो गया है। ऐसे में अब हिसाब से हर जाति को आरक्षण देने की मांग भी करने लगे हैं। उनका तर्क है कि चूंकि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद पचास फीसदी उनकी मांग पूरी करने में कोई बाधा नहीं है। 2024 आम चुनाव से पहले इस मुद्दे के उठने के बाद बीजेपी और मोदी सरकार को अब इस मांग पर जवाब देने में परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। देश में राजनीतिक रूप से OBC सबसे बड़े वोट बैंक माने जाते हैं। ऐसे में इनकी मांगों को नजरअंदाज करना किसी भी दल के लिए आसान नहीं होता। यहीं पर विपक्ष को भी मौका दिख रहा है। अब वह इस मांग को लेकर संसद के अगले सत्र में और आक्रामक रूप से सामने आ सकता है। पिछले कुछ सालों से OBC राजनीति कई मौकों पर फिर से कसौटी EWS पनपने का संकेत दे रही है। बिहार, उत्तर प्रदेश में नीतीश कुमार, तेजस्वी यादव और अखिलेश यादव जैसे नेताओं ने OBC जनगणना करने की मांग की है।
बिहार, उड़ीसा, महाराष्ट्र, झारखंड जैसे राज्य इसके लिए विधानसभा से प्रस्ताव भी पास कर चुके हैं। उनका तर्क है कि OBC जनगणना होने के बाद इनके लिए आरक्षण की सीमा को 27 फीसदी से बढ़ाकर कहीं अधिक करने का रास्ता खुल जाएगा। केंद्र सरकार अब तक इसमें यलमटोल करती रही है, लेकिन अब उसके लिए और टालना मुश्किल हो जाएगा। दूसरी ओर सुप्रीम कोर्ट के फैसले का साइड इफेक्ट इस रूप में भी देखने को मिल सकता है कि OBC के अंदर क्रीमी लेयर में बदलाव की मांग और भी तेजी से उठे। क्रीमी लेयर के तहत सालाना आय पंद्रह लाख करने का दबाव बीसी सांसदों की ओर से भी बढ़ेगा। वहीं सरकार पर OBC कमीशन की बहुप्रतीक्षित रिपोर्ट सामने लाने का दबाव बढ़ेगा। 2017 में मोदी सरकार ने OBC जातियों के बीच सब कैटेगरी बनाने की पहल की थी, जिसके लिए एक कमीशन का गठन किया गया था। कमीशन की रिपोर्ट आने के बाद सब कैटेगरी में आने वाली जातियों के आरक्षण को अलग अलग भागों में बांट जा सकता है। प्राइवेट सेक्टर क्यों रहे बाहर? मालूम हो कि मंडल कमीशन की सिफारिशें लागू होने के बाद से OBC को सरकारी नौकरियों में 27 फीसदी आरक्षण मिलता है। सरकार का दावा है कि OBC के अंदर सब कैटेगरी के गठन से अधिक से अधिक जरूरतमंदों को आरक्षण का लाभ मिलेगा। अब विपक्षी दलों का कहना है कि सरकार कमीशन की रिपोर्ट को सार्वजनिक करे और OBC आरक्षण को नए सिरे से लागू करने की पहल करे। वहीं केंद्र सरकार संभावित विवाद को देखते हुए खुद अपने बनाए कमीशन को ठंडे बस।